Hello guys welcome back to reality check my name is Raisa hope you all are safe and taking care of your health आज मैं Indulekha के ब्रिंगा हेयर क्लेंजर शैम्पू का रिव्यू शेयर करने वाली हूँ। इससे पहले मैंने गायत्री का शैम्पू का रिव्यू शेयर किया था। सबको ये प्रोडक्ट तो काफ़ी अच्छा लगा था बट ये एक पाउडर फॉर्म में है तो इसको एज अ शैम्पू यूज़ करना काफ़ी डिफिकल्ट था। तो मैंने ट्राई किया कि सेम इंग्रीडियंट वाला मैं कोई शैम्पू ट्राई करूँ और मुझे ये मिला। इस तरीके की सैशे में आता है। इसका प्राइस फाइव रुपीज़ है। मैंने ये मेडिकल स्टोर से लिया है। आपको महाराष्ट्र में किसी भी लोकल स्टोर या मेडिकल स्टोर पर ये ईजीली मिल जाएगा। अगर मैं इंग्रीडियंट की लिस्ट की बात करूँ तो इस तरीके की इसकी इंग्रेडिएंट लिस्ट है। इसमें आंवला है, रीठा है, शिकाकाई है, नीम है, तुलसी है, भृंगराज है, जितने भी इंग्रेडिएंट शिकाकाई के उस सैशे पे थे ऑलमोस्ट सारे हैं। अगर मैं बात करूँ पर्सनली यूज़ की तो मैंने इसे एक महीने से यूज़ कर रही हूँ। इसका टेक्सचर जो है ब्राउन कलर का है, जैसे हमारी शिकाकाई होती है, बिल्कुल उस तरीके से। मेरी पर्सनल प्रॉब्लम जो है इसकी है वो है कि मेरी इची स्कैल्प है, उससे डैंड्रफ हो जाता है और उसी की वजह से मुझे मेनली hair fall होता है। इसलिए मैंने ये ट्राई किया है। The product is really good guys इसका जो टेक्सचर है वो बिल्कुल हमारे नॉर्मल शैम्पू की तरह है, बिल्कुल हमारे शिकाकाई पाउडर की तरह नहीं है, तो आप इसको काफ़ी कंफर्टेबली यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ इसके यूज़ की, जो भी hair fall के दूसरे शैम्पूज़ होते हैं गाइज़ वो आपकी स्कैल्प को तो बहुत अच्छे से क्लीन कर देते हैं, लेकिन आपके बालों को काफ़ी हद तक फ्रीजी कर देते हैं। वो इसने बिल्कुल नहीं किया है। इसने मेरे स्कैल्प को क्लीन तो किया है without making my hair frizzy या फिर डैमेज या फिर you know कोई भी साइड इफ़ेक्ट दिए हुए। मुझे पर्सनली ये प्रोडक्ट बहुत अच्छा लगा है। अगर आपको कोई भी हेयर का प्रॉब्लम है, चाहे वो प्री मेच्योर हेयर ग्रोइंग हो, हेयर लॉस हो, इची स्कैल्प हो, डैंड्रफ हो, तो stop using commercial product guys. वो आपके हेयर को आ, कोई बेनिफिट नहीं देंगे, सिर्फ लॉस ही करेंगे। तो अगर आप कोई नेचुरल या आयुर्वेदिक शैम्पू ट्राई करना चाहते हो तो आप इसे ट्राई कर सकते हो। इसका स्मेल बिल्कुल स्ट्रॉन्ग नहीं है, जैसे हमारे नॉर्मल आयुर्वेदिक शैम्पूज़ होते हैं जिनका स्ट्रॉन्ग स्मेल होता है, वैसा इसका बिल्कुल नहीं है, काफ़ी माइल्ड है। आपको कोई इरिटेशन नहीं होगी या स्ट्रॉन्ग स्मेल नहीं आएगी। इसके अलावा मैं थोड़े टिप्स एंड ट्रिक्स देना चाहती हूँ जो मैं पर्सनली अपने हेयर केयर में इनकॉर्पोरेट करती हूँ। आप भी कर सकते हो, जिससे आपके हेयर को जो है ना ग्रोथ में हेल्प होगी। पहली चीज़ है stop washing your hair too much guys, because मेरी खुद की इची स्कैल्प है तो मैं इमेजिन कर सकती हूँ बहुत सारे लोगों की इची स्कैल्प होती है तो उनको लगता है कि रोज़ वॉश करने से अपना हेड स्कैल्प क्लीन हो जाएगी। इससे क्लीन नहीं होगी गाइज, उससे आपका हेयर लॉस ज़्यादा होगा, कम नहीं होगा। सो, आप वीक में दो से तीन बार वॉश कर सकते हो, लेकिन अगर उससे ज़्यादा वॉश करोगे तो हेयर लॉस ही होगा, उससे कोई बेनिफिट नहीं होगा। दूसरा है कमर्शियल प्रोडक्ट्स यूज़ करना बंद कर दीजिए। तीसरा है ऑयलिंग, जो भी आप ऑयल यूज़ करते हो ट्राई करो कि उसमें कोई कलर ना हो, चाहे वो आंवला का हो या कोई भी चीज़ हो। अगर उसमें ज़्यादा ग्रीन कलर है या ज़्यादा पीछे आप इंग्रेडिएंट की लिस्ट चेक कर लीजिए, अगर उसमें ज़्यादा केमिकल्स हैं या ज़्यादा कलर वगैरह हैं तो मत यूज़ कीजिए, उससे आपकी हेयर ग्रोथ नहीं होगी, उल्टा आपकी जो भी हेयर की इश्यूज़ हैं वो बढ़ते जाएंगे, कम नहीं होंगे। तो ये तीन चीज़ें जो मैंने अपने हेयर केयर में डाली है, उससे मेरे हेयर्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हो गए हैं और काफ़ी इम्प्रूव हैं अभी। So I love doing all this. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो please subscribe my channel and hit the like button for more such interesting videos. Thanks for watching.